दुनिया के बेहतरीन ऑलराउंडर में से एक और लंबे समय तक वो जो नंबर वन रैंकिंग है ऑलराउंडर वाली, इस पर काबिज रहने वाले Shakib Al Hasan ने संन्यास की घोषणा कर दी है। उन्होंने कहा है कि इंडिया के खिलाफ जो कानपुर में मुकाबला खेला जाएगा, शायद ये उनका आखिरी टेस्ट मैच हो सकता है। टी ट्वेंटी से retirement का भी ऐलान Shakib Al Hasan ने कर दिया है। वनडे से नहीं किया है क्योंकि champions trophy one day format में खेला जाएगा और शायद चैंपियंस ट्रॉफी Shakib Al Hasan का आखिरी टूर्नामेंट होने वाला है। लेकिन साथ ही साथ Shakib Al Hasan ने यह भी कहा है कि मीरपुर में जो टेस्ट मैच खेला जाना है बांग्लादेश का इंडिया टूर के बाद, वहां पर मैं खेलना चाहता हूं, अपने दर्शकों के बीच में संन्यास लेना चाहता हूं, आखिरी बार अलविदा मैं कहना चाहता हूं। और अगर ऐसा नहीं हुआ तो यही मानिए कि ये जो मैं कल टेस्ट मैच खेलने जा रहा हूं भारत के ख़िलाफ़, ये मेरा आखिरी टेस्ट मैच होने वाला है। मीरपुर में अगर बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड ने अलाउ किया कि आप खेल सकते हैं वहाँ पे, या फिर उन्हें मौका मिलता है मीरपुर में खेलने के लिए, तो शायद आप Shakib Al Hasan को आखिरी बार मीरपुर में खेलते हुए देखेंगे, वरना कानपुर वाला टेस्ट मैच फाइनल ही टेस्ट मैच इनका समझ ले। ये Shakib Al Hasan का बयान है। Shakib Al Hasan ने बहुत कुछ दिया है बांग्लादेश क्रिकेट को, बहुत ही ज़्यादा। 2019 का वर्ल्ड कप याद करिए, मतलब लोन वॉरियर बने हुए थे। 600 प्लस इस खिलाड़ी ने बल्ले से रन्स बनाए थे, सिक्स नहीं 500 प्लस ना, या 600 प्लस, मतलब मोर देन 500 प्लस इन्होंने रन्स किए थे। अच्छा ऑलराउंडर प्रदर्शन किया था और मेरे ख्याल से बांग्लादेश की क्रिकेट हिस्ट्री में आज तक जिस तरीके से Shakib Al Hasan ने वर्ल्ड कप में या जितने भी टूर्नामेंट्स हुए हैं, जिस तरीके से इस खिलाड़ी ने प्रदर्शन किया, एक मुकाम हासिल किया है, आज तक बांग्लादेश के किसी भी प्लेयर ने इतना ज़्यादा कुछ अचीव नहीं किया है जितना Shakib Al Hasan ने किया है। तो जाहिर सी बात है कि बांग्लादेश के महान क्रिकेटरों की जब भी गिनती होगी या फिर बात होगी तो उसमें Shakib Al Hasan का नाम सबसे ऊपर रखा जाएगा। हाँ ठीक है, मशरफ़ मुर्तज़ा, अशरफुल और जितने भी खिलाड़ी हैं, तमीम इकबाल, आप उनका नाम रख सकते हैं, लेकिन Shakib Al Hasan ने बाकियों से जितने भी क्रिकेटर हुए हैं सबसे ज़्यादा नाम कमाया है, सबसे ज़्यादा शोहरत कमाई है, पैसा कमाया है और अचीव सबसे ज़्यादा, अचीवमेंट भी सबसे ज़्यादा है। आ, शायद टीम के लेवल पे ना सही, लेकिन व्यक्तिगत तौर पे, इंडिविजुअल तौर पे काफ़ी कुछ इस खिलाड़ी ने रिकॉर्ड्स बनाए हैं और अचीव किए हैं। कभी कभार मैं अपने दोस्तों से कहता रहता हूँ कि यार Shakib Al Hasan जैसा ऑलराउंडर अगर इंडिया में होता ना, मतलब हमारे पास है, लेकिन Shakib Al Hasan अगर इंडिया के लिए खेल रहा होता ना, तो आज बहुत अलग लेवल पे जाता बंदा और बहुत पैसे होते और बहुत बहुत नाम मिलता, बहुत इज्जत मिलती और बहुत सारे आ, इनके अचीवमेंट और होते, मतलब वर्ल्ड कप जीते हुए होते। बांग्लादेश तो नहीं जीत पाया, लेकिन शायद ये वर्ल्ड कप विनिंग टीम के मेंबर भी होते, क्योंकि Shakib Al Hasan बहुत इंपॉर्टेंट खिलाड़ी बन जाते हैं, टीम को पूरी तरह से बैलेंस करके रख देते हैं। तो ऐसे ऑलराउंडर, ऐसा ऑलराउंडर हर टीम चाहेगा कि उनकी टीम में रहे। तो मेरे ख्याल से अब बेस्ट विशेज ही कह सकते हैं Shakib Al Hasan के लिए। आ, एक लंबा टाइम रहा है, मतलब मैं बचपन से ही देखता रहा हूँ Shakib Al Hasan को, मतलब जब मैं स्कूल डेज़ में था तब से देखता रहा हूँ, और ये आखिरी उनका टेस्ट मैच है, तो मेरे ख्याल से शायद शाकिब Shakib Al Hasan अब बूढ़े भी हो गए और हम लोग जवान भी हो गए हैं। तो बट बट ये है कि करियर बड़ा शानदार रहा है इस बंदे का, मतलब स्वर्णिम अक्षरों में लिखा जाएगा। और होपफुली आखिरी टेस्ट मैच में अच्छा प्रदर्शन करे। आखिरी आखिरी ही होता है, मतलब आखिरी बार खेलने जा रहे हो तो और कोई चाहता है कि यार मैच के लिए अपनी टीम के लिए कुछ कंट्रीब्यूट करूं, रन्स बनाऊं, विकेट्स लूं। चेन्नई टेस्ट मैच कुछ ख़ास नहीं गया था, लेकिन होपफुली अच्छा करे। बाद बाकी सीरीज हम ही लोग जीतेंगे, मैच भी हम ही लोग जीतेंगे, इतना तो पता है हमें। धन्यवाद।